आपने कहवत सुनी होगी, कैसे संगत वैसे रंगत। मैं आपको ये कहवत एक कहाने की मदद से समझाने का प्रयास करूँ। एक बार एक राजा सिकार के उदेश्य से अपने काफिले के साथ किसी जंगल से गुजर रहा था। दूर दूर तक सिकार नजर नहीं आ रहा था, वे धीरे धीरे घने जंगल में परवेश करते गए। अभी कुछ दूर ही गए थे कि उन्हें कुछ डाकों के चिपने की जगह दिखाई दी। जैसे ही वे उसके पास पहुँचे कि पास के पेड़ पर बैठा तोता बूल पड़ा, पकड़ो पकड़ो एक राजा आ रहा है, इसके पास बहुत सारा सामान है, लूटो लूटो जल्दी आओ, जल्दी आओ, तोते की आवाद सुनकर सभी डाकों राजा की और दोड़ बाद उस पेड़ के पास चले गए, जैसे ही पेड़ के पास पहुँचे, उस पेड़ पर बैठा तोता बोल पड़ा, आओ राजन, हमारे सादू महात्मा की कुटी में आपका स्वागत है, अंदर आईए, पानी पीजिए और विश्राम कर लीजिए, तोते की इस बात को राजा हैरत में पड़ गया, और सोचने लगा कि एक ही जाती के दो प्राणियों का व्यवार इतना अलग कैसे हो सकता है, राजा को कुछ समझ नहीं आ रहा था, वैतोते की बात मान कर अंदर सादू की कुटिया में चला गया, सादू महात्मा को परणाम कर उनके समीब ये कुछ नहीं राजन, बस संगती का असर है, डाकों के साथ रहकर तो तावी डाकों की तरह वैवार करने लगा है, और उनकी ही भासा बोलने लगा है, अर्थार्थ जो जिस वातावन में रहता है, वह वैसा ही बन जाता है, कहने का मतलब है कि मुर्क भी विद्वानों के स संगत में रहता है, तो उसके अंदर भी मुर्कता आ जाती है, इसलिए हमें अपनी संगती सोच समझ कर तुननी चाहिए, धन्यवाद